कोलकाता के पास 24 परगना जिले के कामदुनी गांव में इस समय मौजूद हैं, जहां पर एक छात्रा के साथ जो गैंगरेप हुआ था उसमें ऐसा कहा जाता है कि छात्रा को इंसाफ नहीं मिल पाया। उस पूरे आंदोलन को, छात्रा को इंसाफ दिलाने वाली, जो मोमेंट को लीड करने वाली मौसमी गोयल हमारे साथ मौजूद हैं। क्या था पूरा मामला?
पूरा मामला हमारा जो बहन है वो फर्स्ट ईयर में पढ़ता था, कॉलेज कॉलेज से वो आ रही है, एग्ज़ाम है, तो वो हमारा बहन के साथ जो रेप हुआ वो गैंग रेप हुआ था। तो टेन इयर्स हो गया, तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला। हमारा जो सीएम है ममता बनर्जी, हम हम लोग के इस रेप के, के जो प्रोटेक्ट किया था, ममता बनर्जी कहा था ये छोटा घटना, साजानो घटना, ऐसा बात बोला था। तो हम तो कामदुनी के बाद गेदे, गायघाटा, पार्क स्ट्रीट, विभिन्न जायगाय विभिन्न रेप हुआ था। तो ममता बनर्जी कहा था जो ये छोटा घटना कोई जस्टिस हम लोगों का नहीं मिलता। এই सीएम के सीएम जब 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 निज ক্ষমতা এসেছিল আর কি। हाँ, पावर में जब आया तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला। तो जो चार आदमी वो छोड़ दिया और दो है, हम लोग सुप्रीम कोर्ट में अप्लाई किया है, वो, वो, वो जो केस है वो चल रही है।
कुल मिलाकर आठ लोग थे जिनके ऊपर आरोप लगा था कि उन्होंने गैंगरेप किया है। विनीत गोयल उस समय आईजी सीआईडी थे, अब वो कोलकाता पुलिस कमिश्नर हैं। तो क्या उस समय आप लोगों का कहना है कि उन्होंने इन्वेस्टिगेशन सही नहीं की?
नहीं, सही नहीं हुआ। सही हुआ हुआ तो हम लोगों को जस्टिस मिलता। वो वो कहा विनीत गोयल जो वो, वो जो चार्जशीट, फॉरेंसिक रिपोर्ट एंड जो पोस्टमार्टम का रिपोर्ट जो किया था वो गलत है, इसलिए हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला।
कोलकाता में जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जो छात्रा के साथ में रेप या गैंग रेप जो भी है घटना हुई है, इन्वेस्टिगेशन के बाद अभी साफ होगा कि गैंग रेप था नहीं था। हालांकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में शुरुआती तौर पर ऐसा लग रहा है कि गैंग रेप था, तो उसमें भी पुलिस के ऊपर आरोप लगे हैं, विनीत गोयल वहाँ के कमिश्नर हैं। तो दोनों में घटनाओं में क्या आपको एक जैसी चीज़ लगती है?
हम लोगों का ये west bengal में हम लोगों का जो सीएम है, जो स्वास्थ्य मंत्री है, वो हम लोगों का जस्टिस नहीं देता। उसका प्रशासन, उसका पुलिस, उसका सीआईडी वो छोटा घटना यही कहता है, तो इसलिए तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिलता। हम हम लोगों का साधारण मानुष है, हम लोग हम लोगों का पैसा नहीं है, इसलिए हम लोगों का जस्टिस नहीं मिलता और पैसा का विनिमय सब कुछ बेच देता है।
कोलकाता में भी इस समय पुलिस अधिकारी, पुलिस कमिश्नर विनीत गोयल थे जिस समय ये गैंगरेप की घटना हुई, और आपका जो यहाँ पर जो मामला था उसमें भी विनीत गोयल के हाथ में जांच थी, तो विनीत गोयल को इस केस में कैसे देखते हैं आप? या आरोप जो लग रहे हैं क्या वो आपको लगता सही है?
विनीत गोयल आप प्रोटेस्ट कर रही है, जो जो डॉक्टर दीदी है उसके साथ जो बलात्कार हुआ वो आप आप कह रही है जे कामदुनी के कामदुनी के साथ जो हुआ वो को, कोई प्रूफ नहीं मिलता तो कामदुनी जो हुआ यही होगा। वो विनीत गोयल आप कह रही है, बट हम लोगों का जब हम, हम लोग जब जस्टिस के लिए लड़ रहे हो हो तो तब विनीत गोयल प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया? आप स्टूडेंट पावर, जनगण सब लोग रास्ते में नाम रही है, प्रोटेस्ट कर रही है, इसलिए वो लोग विनीत गोयल आप आप मुख নিজের মুখটা খুলেছে।
विनीत गोयल से आपकी तब भी बात हुई होगी जब वो आईजी सीआईडी थे, जिस समय कामधुनी वाले जो गैंगरेप था उसका आंदोलन आप लोग चला रहे थे, उस समय उनका क्या व्यवहार था? क्या इन्वेस्टिगेशन में आपको लगता है कुछ गड़बड़ हुई थी?
विनीत गोयल को का हम, हम, हम लोग उसके साथ बात करना चाहती हूँ। जब कामदुनी केस हाई कोर्ट में थी तो वही को, वो, वो कोई बात नहीं करता। हाँ, हम लोग सीआईडी ऑफिस में भवानी भवन में बहुत बार गया था, हम लोगों के साथ ठीक ठाक बात नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट में जो रेप का जो forensic report and postmortem report वो नहीं दिया।
तो मतलब आपको लगता है कि इन्वेस्टिगेशन सही से नहीं हुई थी उस समय कामधुनी के टाइम पर, और जो रिपोर्ट्स थी वो सही से नहीं बनाई गई?
ना, सही नहीं है, वो गलत है, इसलिए तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला।
कितने आरोपी थे और वो अब कहाँ हैं?
और आठ, आठ जन है, वो तो चार जन छोड़ दिया और दो है जेल में।
तो आपको लगता है कि अगर उन्होंने इन्वेस्टिगेशन सही से की होती, चार्जशीट अच्छे से फाइल की होती, तो सबको सज़ा मिलती, इंसाफ मिलता?
हाँ, आंदोलन प्रोटेस्ट ये, ये कुछ नहीं फायदा होता है कोर्ट में। ये पुलिस का रिपोर्ट, पुलिस का चार्जशीट और फॉरेंसिक रिपोर्ट एवं पोस्टमार्टम रिपोर्ट, यही कोर्ट में, कोर्ट में फायदा होता है और कुछ नहीं। पूरा मामला हमारा जो बहन है वो फर्स्ट ईयर में पढ़ता था, कॉलेज, कॉलेज से वो आ रही है, एग्ज़ाम है, तो वो हमारा बहन के साथ जो रेप हुआ वो गैंग रेप हुआ था। तो टेन इयर्स हो गया तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला। हमारा जो सीएम है ममता बनर्जी, हम हम लोग के इस रेप के, के जो प्रोटेक्ट किया था ममता बनर्जी कहा था ये छोटा घटना साजानो घटना ऐसा बात बोला था। तो हम तो कामदुनी के बाद गेदे गायघाटा पार्क स्ट्रीट विभिन्न জায়গায় विभिन्न रेप हुआ था। तो ममता बनर्जी कहा था जो ये छोटा घटना कोई जस्टिस हम लोगों का नहीं मिलता। ये सीएम के सीएम जब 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 निज ক্ষমতা এসেছিল আর কি। हाँ, पावर में जब आया तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला। तो जो चार आदमी वो छोड़ दिया और दो है हम लोग सुप्रीम कोर्ट में अप्लाई किया है, वो, वो, वो जो केस है वो चल रही है।
कुल मिलाकर आठ लोग थे जिनके ऊपर आरोप लगा था कि उन्होंने गैंगरेप किया है। विनीत गोयल उस समय आईजी सीआईडी थे, अब वो कोलकाता पुलिस कमिश्नर हैं। तो क्या उस समय आप लोगों का कहना है कि उन्होंने इन्वेस्टिगेशन सही नहीं की?
नहीं, सही नहीं हुआ। सही हुआ हुआ तो हम लोगों को जस्टिस मिलता। वो वो कहा विनीत गोयल जो वो, वो जो चार्जशीट फॉरेंसिक रिपोर्ट एंड जो पोस्टमार्टम का रिपोर्ट जो किया था वो गलत है, इसलिए हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला।
कोलकाता में जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जो छात्रा के साथ में रेप या गैंग रेप जो भी है घटना हुई है, इन्वेस्टिगेशन के बाद अभी साफ होगा कि गैंग रेप था नहीं था। हालांकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में शुरुआती तौर पर ऐसा लग रहा है कि गैंग रेप था, तो उसमें भी पुलिस के ऊपर आरोप लगे हैं, विनीत गोयल वहाँ के कमिश्नर हैं। तो दोनों में घटनाओं में क्या आपको एक जैसी चीज़ लगती है?
हम लोगों का ये west bengal में हम लोगों का जो सीएम है, जो स्वास्थ्य मंत्री है, वो हम लोगों का जस्टिस नहीं देता। उसका प्रशासन, उसका पुलिस, उसका सीआईडी वो छोटा घटना यही कहता है, तो इसलिए तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिलता। हम हम लोगों का साधारण मानुष है, हम लोग हम लोगों का पैसा नहीं है, इसलिए हम लोगों का जस्टिस नहीं मिलता और पैसा का विनिमय सब कुछ बेच देता है।
कोलकाता में भी इस समय पुलिस अधिकारी, पुलिस कमिश्नर विनीत गोयल थे जिस समय ये गैंगरेप की घटना हुई, और आपका जो यहाँ पर जो मामला था उसमें भी विनीत गोयल के हाथ में जांच थी। तो विनीत गोयल को इस केस में कैसे देखते हैं आप? या आरोप जो लग रहे हैं क्या वो आपको लगता सही है?
विनीत गोयल आप प्रोटेक्ट कर रही है, जो जो डॉक्टर दीदी है उसके साथ जो बलात्कार हुआ वो आप आप कह रही है जे कामदुनी कामदुनी के साथ जो हुआ आ, को, कोई प्रूफ नहीं मिलता तो कामदुनी जो हुआ यही होगा। वो विनीत गोयल आप कह रही है बट हम लोगों का जब हम हम लोग जब जस्टिस के लिए लड़ रहे हो हो तो तब विनीत गोयल प्रोटेस्ट क्यों नहीं किया? आप स्टूडेंट पावर जनगण सब लोग रास्ते में नाम रही है, प्रोटेस्ट कर रही है, इसलिए वो लोग विनीत गोयल आप आप মুখ নিজের মুখটা খুলেছে।
विनीत गोयल से आपकी तब भी बात हुई होगी जब वो आईजी सीआईडी थे, जिस समय कामधुनी वाले जो गैंगरेप था उसका आंदोलन आप लोग चला रहे थे, उस समय उनका क्या व्यवहार था? क्या इन्वेस्टिगेशन में आपको लगता है कुछ गड़बड़ हुई थी?
विनीत गोयल को का हम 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 लोग उसके साथ बात करना चाहती हूँ। जब कामदुनी केस हाई कोर्ट में थी तो वही को वो वो कोई बात नहीं करता। हाँ, हम लोग सीआईडी ऑफिस में भवानी भवन में बहुत बार गया था, हम लोगों के साथ ठीक ठाक बात नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट में जो रेप का जो forensic report and postmortem report वो नहीं दिया।
तो मतलब आपको लगता है कि इन्वेस्टिगेशन सही से नहीं हुई थी उस समय कामधुनी के टाइम पर, और जो रिपोर्ट्स थी वो सही से नहीं बनाई गई?
ना, सही नहीं है, वो गलत है, इसलिए तो हम लोगों का जस्टिस नहीं मिला।
कितने आरोपी थे और वो अब कहाँ हैं?
और आठ आठ जन है, वो तो चार जन छोड़ दिया और दो है जेल में।
तो आपको लगता है कि अगर उन्होंने इन्वेस्टिगेशन सही से की होती, चार्जशीट अच्छे से फाइल की होती, तो सबको सज़ा मिलती, इंसाफ मिलता?
हाँ, आंदोलन प्रोटेस्ट ये ये कुछ नहीं फायदा होता है कोर्ट में। ये पुलिस का रिपोर्ट, पुलिस का चार्जशीट और फॉरेंसिक रिपोर्ट एवं पोस्टमार्टम रिपोर्ट, यही कोर्ट में कोर्ट में फायदा होता है और कुछ नहीं।
बिल्कुल सीधे तौर पर इनका कहना है कि कामधुनी की जो बेटी थी उसके साथ बर्बरता हुई थी, गैंगरेप हुआ था, आंदोलन किया, प्रदर्शन किया, मुख्यमंत्री तक यहाँ पर आई, वो सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि प्रोटेस्ट किया गया था, दबाव बना था। लेकिन प्रोटेस्ट या दबाव कोर्ट के अंदर सबूतों के तौर पर नहीं रखा जा सकता, उसके लिए पुलिस को ही इन्वेस्टिगेशन सही से करनी होती है। तमाम सबूत, forensic evidences, circumstantial evidences, direct evidences करीने से कोर्ट के सामने रखने होते हैं। और इन लोगों का यही आरोप है कि कामधुनी की बेटी के केस में भी यही हुआ कि पुलिस ने सही से इन्वेस्टिगेशन नहीं की और कोर्ट के सामने तमाम दस्तावेज, तमाम रिपोर्ट्स सही से नहीं रखी, जिसके चलते कामधुनी की बेटी को इंसाफ नहीं मिल पाया। Rumanullah Khan, news nation, Kamdhuni.